कि असे tratamita आज मैं शुक्र शेयर करने जारी हूं गोबी मैंचूरियन की पी आप सबने मैंचूरियन टो बाहत ही खाया हूँगा पर क्या आप्олов सबने को Students अगर आप सबने गोवी मैंचुरियन ने खाया है तो इस तरह से पी को आप पूरा एंज तर देखिए और इंकी प्रोसेस को भी ध्यान दीजिए कि मैंने इंको कैसे बनाया है आप सब भी अपने गर्पीं को बहुत ईजली तरह के से घर पे बना सकते है तो यह देखिए मैंन अगर पाने के लिए पाने के इंदर डीप करके रहने देखिए तो आई अपनी आगे के प्रोसेस को देखते हैं अगर आप सब को यह पसंद आ रही हो तो एक लाइक जरूर करिएगा और रिचिपी को एक प्यारा सा कमेंट बिजिए गा जिसे मुझे पता चले कि आप सब क कर सकते हैं एक मैंने ले लिया है एक चम मस्कॉंट गौन्प्रोर साथ में एक प्रोली सौया सोस चिद्री सौस दिखापं के लिए अप चाहे तो अपने एपन को दुकते हैं थोर रही चाहरे उसज़ेंगा बहुत ही अच्छा आता है कि नमक नमक डाल देंगे और इंक देखने में हमारे गोवी मंचुरियन बहुत ही अच्छे लगते हैं अब इंको पानी डाल के हलका सा बैटर त्यार कर लिया है अगर अपको लगता है कि अपका बहुत ही लिकुड हो गया है तो आप उसमें मैदा याफी कौंटिटी बढ़ा सकते हैं मेरा बैटर तो बिल्कु तो यह देखिए गोवी को मैंने चान दिया है इसका पानी निकल गया अच्छे से अब कड़ाई को गर्म कर लेंगे उसमें डाल देंगे कुकिंग और जो भी कुकिंग वाई जूस कर सकते हैं तो और को भी हमको हल्दकर से घरम कर लेना है बहुत ज़्यादे आप अपको ग सब्सक्राइब कर दिया है तो जब हमारा गोवी अच्छे से पुरकुरा हो जाएगा तब हम इंको कड़ाई से बाहर निकाल लेंगे और सारे को इस तरह से हम डीप करते हुए कोट करके कड़ाई में डाल देंगे तो यह देखिए हमारी गोवी दिखने में कितने अच्छी लग रही हो और हमने जो ब्लांच किया है गर्म पानी में उससे हमारी गोवी थोड़ी से पग भी गई है और खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगेगी क्योंकि मैंने इसको कोट किया है मैदा और कॉन फ्लोर से तो आप सब भी अपने घर पी एक बार जलू ट्राय करें और प्लडी का यूज भी कर सकते हैं इससे एक यहीं का बहुत ही अच्छा आता है तो आप सब यहाओ आपे स्टोमाटो साउस के यह तो इससे कलर बहुत ही निखरके आया तो अपमुए मंचुरेंग के लिए कि हमारी गोवी कितनी अच्छी सी क्रिस्पी और अच्छी दिख ग करेंगे और मुझे कमेंट करके बताना बूलेगा तो आपके सब को यह रेसेपी कैसी लगे तो आप सब अपने घर पर जुछे वी मैंचुरिंग की रेसेपी एबाज जरूर ट्राइब करें यह दिखिए मैंने सारी पोभी बाहर निकाल लिया है अब बचेवे गोभी को भी इसी तरह से डिफ्राइ करके बाहर निकालेंगे तो आएगे की process को देखती है मैंने सेम कडाई में गी को कम कर लिया है केवल एक चमस्टिकरी मैंने गी लिया है और यहापे मैंने slice के वे प्यास को कट कर लिया है अब अपनी quantity साब से इनको कम जादा भी कर सकते हैं प्यास क कि हाई फ्लेम पे इंको सोटे करते हुए हमको दो से पीन मीनिट हो गए इंको थोड़ी दिर हम और पका लेंगे जब आपको लगए कि अपका सुनारा लाल होने लगा है तो भी आप इसमें डाले जिए कैप्सिकम मैंने या पे स्लाइस किये वे कैप्सिकम भी डाला है आप च करने का फायदा होता है कि आपकी बहुत ज्यादा गलती नहीं जिससे आपके सब्जी कर दाती है और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है तो यह दिखिए मैंने नमक दार के इंको पकार दिया हम एट करेंगे जो हमारे पास गोबी की सेलरी बची हुई उसमें हम पानी ड जाल गया है और सारी हमारे जो मैदो और कॉन फ्लोर का मिक्षिर था वह सब जियों मिला पेट लिया है तो इसके अंदर हम सौस आइड करें दो से तीन बड़ी चमस मैंने टोमेटो सौस रिए अगर आप सब टोमेटो सौस जी ने करना चाहते हैं तो आप यह पी टोमेटो सकते हैं तो आप से के साथा ती हुग अगर सबकर क contexto अ गुटी हो तो आप मुझे कर सकते हैं वह बढ़ा लें तो यह इसा हमने इंको अच्छे से मिक्स कर दियो और फिसके अंदर हम डाले सफेद इल यह बहुत ही है खाने में और खाने में इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है तो आप इस पर जरूर राइट करें और इसमें मैंने फ्रेस्ट और लेव डाल क इंको मिक्स कर दिया है में इंको हरके से मिक्स कर देंगी जिसे हमारा सफेद तील जो है थोड़ा सा भूंजा और खाने में बहुत ही अच्छा लगी हमारे गोवी मंचुरियन बिल्कुल रेश्ट्रोने स्टाइल बन के तेयार हो गई तो आप सब अपने घर पी जरू ट्र देना ना भूले तो आई इसको लेटिंग कर लेते हैं तो प्रेटिंग करने के लिए मैंने इंको सिंपल से प्रेटिंग किये आप चाहे तो अपने इसाब से इंको प्रेटिंग कर सकते हैं और आप इंके साथ और क्या खाना पसंग करेंगे आम मुझे कर मेंने बताना ना है तो आप सब अपने घर पर जरूर ट्राइए करें इंको गानिशिंग कर दिए धनिया के साथ और आप सब इंका इंज्वाय करें अपने घर पे और मुझे एक बार बताना ना बुले कि आप सब को यह रेसे भी कैसी लगी अगर आप सब को गोभी मंचुरिय के पसंद आई ह तो आप सब अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर भी करें जिसे मुझे मुझे मोटिवेट हो और मैं आप सब के लिए इसी तरह से अच्छे-चे रेसिपी ले की आती रहे हूं तो यह दिखिए मैंने इंको सर्फ कर दिया है और यह हमारी प्लेटिंग तयार हो गई ह अब मैं इनको जा रही हूं इंज्वाइ करने आप सब भी अपने गार पर एक बार बनाए और मुझे फिडबेक देना ना भूले तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ और कोई रिसे प्रेकोश्ट तो मुझे कमेंट जरूर करे तो फिर मिलते हैं बाई बाई टेक केर खाते रही है बनाते रही है